मैं आप से एक दू चीज़ें ऐस अच्छात्र समझने की कोशिश में हो जब इनको छोड़ा गया माफी नामा तो एक पार्ट था दूसरा पार्ट बहुत बोला नहीं जाता है इनको पेंशन भी दी गई और वह साथ रुपर जो मेरी पचास से साथ हुई और यह हर महीने लिखते थे बढ़ाने के लिए नहीं मैं जो प्रोशाब एक दूसरे ढंग से इसको देख रहा हूं मैंने एक जल्दी से देखा था तो यह 23-24 की समय सोना उस समय रफली 17-18 रुपए का 10 ग्राम था तो अगर उसको आज की तारिक में एसकलेट करें कि अगर वह 50 रुपए उस समय इतना सोना आता था करीब करीब सवा डेल लाक रुपए की पिंचन हर महीने मिलती तो यह जो पिंचन थी यह किसी इस काम के लिए तो मिली नहीं थी कि आप वहां अंडबान गए हैं तो मैं आपको पिंचन दे रहा हूं लेकिन यह पिंचन के अगेंस में चल लहा था हिंदू मुसल्मान सीखिसाही साथ थे हेडगवार साब ने कॉंग्रेस क्यों छोड़ी थी कि गांधी जो है हिंदू मुसल्मान को एक राश्र मानता है इन्होंने इनकी भी जो परडिक्स यह हिंदू मुसल्मान करने लगे थे और इन्होंने कह दिया यह जेल म ने जो औचत्ते दिया कि मैं क्यों हिंदुत वादी हो गया हूं कि जो पठान मुसल्मान वाडर थे वो इतना जुरू करते थे इसलिए मैं मुसल्मान विरोधी हो गया और उधर ब्रेंदर घोश लिख रहे हैं कि यही पठान वाडर थे जो कभी मुगलाई मीट का बना हुआ इतनी जबरदस प्लेट ले आते थे कि हमारी हमारी दिवाली हो जाती थी अच्छा उसके बाद जैसे वहां हिंदू वाडर नहीं थे वो तो हिंदू वाडर तो बहुत प्यार करते थे सिख वाडर नहीं थे तो यह बड़ा आजीब और गरी बात है लेकिन आनत भाई मैं ज आजेश भाई ने सबाल उठाए हिमानशु भाई ने उठाए और बिर्जेश भाई ने तो बहुत ही काटे की बात कह दी कॉंग्रेस ही इतने बेवकूफ हैं जाहिलों का इतने जाहिल है कि अपना यतिहास नहीं जानते हैं आज अगर आप गुजुरात के चुनाओं में भ जो बिर्जेश जी ने कहा कि पटेल वर्सिस सावरकर अरे भाई कॉंग्रेस ने पूछना चाहिए बार्डोली सत्यागरा सरदार पटेल ने 1928 में लड़ा था कितने लोग शहीद हुए थे हिंदू मसल्दान सब साथ थे उसमें सावरकर का कोई समर्तन का दस्तवेश दिख बार्डोली सत्यागरा में और ये बार्डोली सत्यागरा किसके खिलाफ था बंबे के सेट लोग बंबे के सेट लोग बार्डोली के अंदर कोड़ी के दाम पर जमीन खरीद रहे थे और सरदार पटेल को लैनिन बताया गया था अंग्रेजों का और ये सेटों का जो अखब आपके सामने रखना चाहता हूं कि बाबा साब की बात साउ साब कर रहे थे बाबा साब ने ये कहा कि जहां तक टू नेशन थेरी का सवाल है सावरकर और जिना में कोई भी भेद नहीं है क्योंकि मुस्लिम लीग से बहुत पहले 1937 एहमदाबाद के अधिवेशन में उन्होंने कह दिया था हिंदू और मुसल्मान दोनों जगड़ा करते वे दो राष्ट्र हैं वो तब बोल चुके थे पर बाबा साब ने ये भी कहा कि सावरकर क्या चाहते हैं कि दो राष्ट्र है लेकिन मुसल्मान राष्ट्र जो है वो हिंदों की दादागीरी में रहेगा तो ऐसा तो होगा नहीं वो कह रहा है कि तो सिविल वार होगी फिर तो ये बात बहुत पहले आ चुकी और मैं कॉंग्रेसियों से निवेदन करता हूं कि आप पूछिए कि चलो उनको तिरंगा पसंद नहीं था तिरंगे को तो आप जानते हैं ना सावरकर साब ने क्या कहा कि ये खादी बंडार का जंडा है तिरंगे को आरे सेसे ने 14 गस 1947 को लिखा कि ये मनूस जंडा है क्योंकि इसमें तीन रंग है चलो वह आप तिरंगा नहीं उठाया आपने अंगरेजों के खि जेल गए मैं आरे सेस के हर बड़े लीडर से चोटे लीडर से जो जमाने में एक्टिव था उससे पूछना चाहता हूं कितने सेकिंड के लिए वो कभी जेल गए कितने कभी उनका नाखुन कटा कोई उन पर मुचल का दायर हुआ कोई उनको सजा दी गई एक उधारन पटेल साब का जो सबसे बड़ा मामला है तो बात यह है राहूल गांधी कितने बेवकूफ है कितने नहीं है क्या नहीं है लेकिन जो इस देश ने 75 साल पहले कर देना चाहिए था कम से कम गांधी जी की हत्या के बात कर देना चाहिए था लेकिन कॉंग्रेस के जमाने में ज Rehensioned इंडिया में क्या हो रहा था? गांदी जी की हत्या के बाद उन्हों उन्होंने इनके दस्तावेज़ों कौाउट डिकागा, जो RSS के जो दस्तावेज़, मैंने जम्ना किया हैं सारी दुनिया से, ये दस्तावेज अगर गांधी जी के बाद रहते तो आज ये दिखने को नहीं मिलते RSS नाम की चीज नहीं होती RSS जो है मुसल्मानों के खिलाफ नहीं हिंदू के खिलाफ है ये एक संगठन है जो जिस धरम की बात करता है उसमें इनीक्वेलिटी में विश्वास करता है ये कहता है 26 नॉम्मर 1949 भारत की समिधान सभा ने समिधान को पास किया चार दिन के बाद ओर्गनाइजर ने एडिटोरिया लिखा वी रिजेक्ट दिस्वी वांट मनुस्मर्ती लगान की ये इसको इसको बपाना चाहिए कि यार RSS हिंदूं के लिए है बाकी मुसल्मानों के खिलाफ है इसाईयों के खिलाफ है अरे ये हिंदूं के खिलाफ है ये हिंदू दलीतों के खिलाफ है औरतों के खिलाफ है आप मनुस्मृति जिसको ये समिधान बनाना चाहते है उसका चेप्टर बन, चेप्टर दो, हारेगा कोई नहीं हारेगा लेकिन एक बहुत मशूर फिल्मकार है अमरीका से उन्हों ने ये जब भैस राहूल गांदी ने लिखा उन्होंने कहा है एक काम हो गया बारत के इत्यास में के राहूल गांदी ने एक लाउड हेलर से सावरकर पर एक बहत छेड़ दी है जो इस देश में कभी भी खतम नहीं होगी अब रिजेश कुछ कहना चाह रहे थैं रिजेश एक मेरा सवाल है कि सावरकर के किस हिंदु को भार्ट पा लेकर चल नहीं अगर सावरकर के हिंदुत में प्रोश सावरकर दे रहा है जवाब हिंदुस्तान टाइमस ने बाबरी मज़ीद गिराने के बाद एक टिटूरियल लिखा डबल टॉक ट्रिपल टॉक इस एन अंडर स्टेट्मेंट इन केस ऑफ आरे से सत्ता में आने के लिए कुछ गिरफतार थे पांच-पांच हजार लोग एक एक दिन में शहीद किये जा रहे थे कुई इंडिया मुव्मेंट में तिरंगा जंडा लेकर निकल लिए और मारे जा रहे हैं गोली चला जा रही है माईसूर सरकार जो हिंदू महसाबवा का फाइनलिसर था मैसूर राजा उसने साड़ से से ज्यादा लोगों के पांच रहे हम इसको होने नहीं देंगे हम यह जो सेंटर हिंदू पावर के हम इनको नुखसान नहीं पहुचाने देंगे तो ये सावरकर पर बहस चलाईए और बताईए कि सावरकर और ये इसको यूरस्टी में लगा दीजिए न सारी सारी लगा दीजिए सिलिबस के अंदर लगाईए अगर आप सबसे ज्यादा हम लोगों में घूमते हैं अगर आप बहुत संखे में बदा सकते हैं बुल बुल पर क्या ये क्या था कि मुझे बेरे घुखेरागी ने अरो शुरू में बहुत अच्छी बात की मि बात रखी ने यह बहुत देखेरा हूँ आप देस्किंट के बारे में सोच रहे हैं या पंजाब में को गुजुराथ में कौन जीते गा इसके बारे में सोच रहे हैं। और माल ली जीए ये सारे इशूद नहीं आते। राहूल गांदी ये नहीं कहते तो बीुजेपी हादने जा रही थी, और कॉंग्रेस जीतने जा रही थी क्या हम ये कहने जा रहे हैं मैं ये कह रहा हूँ जब सिविलाइजेशन्स और देश की किस्मतों का फैसला होता है तो आपने कहीं न कहीं खड़े होकर एक खुटा गाड़ना पड़ता है और करना पड़ता है तब देश बचते है पाकिस्तान का आपने देखा ये हाल देखा कि उन्होंने सब कुछ चलने दिया चलने दिया और उसके बाद मुसल्मानों ने ही पाकिस्तान तोड़ा आपने कहीं न कहीं थोड़ा थोड़ा लालच के लिए उसको छोड़ना होगा ये देश की किसमत कते हैं ये सच है कि आज हिंदुस्तान जो है गुजराद बन गया है गुजराद बनना बहुत अच्छी बात है गुजराद के लोग बहुत मेहनत करने वाले होते हैं लेकिन गुजराद के अंदर बाकी गुजराद के लावा भी बाकी हिंदुस्तान में वो judgment वो आपने reservation को खतम कर दिया और लोगों ने कहा है कि वो अंतेश्टी है एक एक तो बहुत बड़े बहुत बड़े जनरलिस्ट ने कहा है कि यह जलियां वाला बाग हुआ है वो उची जाती के हैं वो दलित नहीं है जिन्हों ने कहा कि जलियां वाला बाग हुआ है तो आप यानि यह हिंदुत वादी यह मुसल्मान मामले को यह कर लेंगे यह कर लेंगे मुझे लग रहा है कि अगर आप सवाल उठाएंगे तो यह सब जगा घिरेंगे सब जगा घिरेंगे पर कहीं से शुरू करना पड़ेगा